So hello guys, welcome back to YouTube channel. बहुत दिन के बाद फिर हम मतलब वीडियो अपलोड कर रहे हैं अभी, क्योंकि थोड़ा सा पर्सनल काम था जिसकी वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था। और कुछ लोगों का क्वेरी जा रहा था कि क्वोटेक्स पे आउट का इशू हो रहा है, पे आउट नहीं आ रहा है, ठीक है। देखो मैंने कल पर्सनली बात किया हुआ है क्वोटेक्स टीम से, ठीक है। जो भी इनका यूपीआई का प्रॉब्लम था, यूपीआई का प्रॉब्लम नहीं था, मतलब ये लोग अपने तरफ से पेमेंट को सक्सेस करवा दे रहे थे, बट जो मतलब यहाँ पे जो इंडिया में पेमेंट गेट हुए हैं ना, इनके साथ थोड़ा बहुत इनका मिसकम्युनिकेशन हो रहा था, जिसकी वजह से मतलब पे आउट होल्ड हो रहा था, ठीक है। ऑलमोस्ट पे आउट आ गया होगा, 95% लोगों का पे आउट क्लियर हो चुका है। और जो 7 तारीख से 9 तारीख के बीच में जिनका पे आउट था वो पेंडिंग पड़ा होगा, वो भी मतलब 1-2 दिन में क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो क्योंकि मैंने पर्सनली जो मैं आप लोग को बोला था कि कल जो टेन थाउजेंड डॉलर का मैंने विड्रॉल डाला था, telegram ग्रुप में भी मैं वो चीज़ शेयर किया था, वो चीज़ मैं आप लोग को डायरेक्ट बैंक लॉगिन करके मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। ये मेरा एस बी आई मतलब State Bank of India account है। मैं लास्ट 10 ट्रांजैक्शन में आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा पर्सनल रीजन की वजह से मैं हाइड कर रहा हूँ अपना प्राइवेसी। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है आज के डेट का आप देख लो 12 तारीख का, ठीक है। ये 12 तारीख का ट्रांजैक्शन है सभी के सभी। ये दो ट्रांजैक्शन, ये मेरा अलग सा ट्रांजैक्शन था। और ये देखो 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। ये हो गया आपका 7 लाख प्लस ये 29,000, ठीक है। Ten thousand seventy two point nine के रेट के हिसाब से मुझे ऑलरेडी पे आउट आ चुका है यहाँ पे, ठीक है। मैं आप लोगों को बोला था अभी कि मैं आप लोग को दिखाऊं, देखो अगर मुझे इतना बड़ा पे आउट आता है तो आपको 10-20 डॉलर 100 डॉलर के लिए आपके लिए ये मत सोचो कि कोई भी चीज़ गलत होने वाला है, ठीक है। क्वोटेक्स अभी जो है ना ग्रोइंग फेज में है, हमें सपोर्ट करना होगा इन्हें अपने मतलब, अ, एज ए, मतलब देखो आप लोग क्वोटेक्स क्यों यूज करते हो इतना तो मुझे पता ही है, पे आउट के लिए यूज करते हो, ठीक है। इतना दिन से पे आउट आप लोग को मतलब 2 मिनट 4 मिनट में ही पे आउट देता था, आप स्टार्टिंग में समझ लो, तब आप मतलब एक्चुअली यूजर्स कम थे। अभी क्या है कि यूजर्स ज़्यादा हो चुके हैं, ठीक है। यूजर्स जब ज़्यादा हो चुके हैं तो क्या हो कि पे आउट भी इनको मतलब उतना लोगों का ट्रांजेक्शन करने में टाइम लगता है, ठीक है। तो थोड़ा समझना चाहिए आप लोग को, 24 आवर के अंदर पे आउट आ जाएगा, ठीक है। और जो भी 7 तारीख से 9 तारीख के अंदर जो भी पे आउट पेंडिंग है वो चीज़ भी मैं क्लियर करा दूंगा, ठीक है। कुछ परसेंट लोगों का है वो चीज़ मैंने बात भी किया है, वो भी 1-2 दिन के अंदर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया पे आउट की बात। अभी हम लोग, अ, ट्रेड करने वाले हैं कुछ, अ, अपना मतलब बेसिक जो भी हमने सीखा है वही चीज़ को आज हम लोग रिमाइंड करने वाले हैं, ठीक है। और आप लोग को मैं कुछ लोगों का कमेंट आया था कि भाई आप लेवल ड्रॉ करके हमें बताओ, हम लोग बिगनर्स लेवल पे हैं तो हमें इतना ज़्यादा समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ रिकॉर्डिंग हो रहा है कि नहीं, क्योंकि इससे पहले मैंने एक बार वीडियो रिकॉर्डिंग किया बट वो रिकॉर्डिंग हुआ ही नहीं, ठीक है। फिर से मुझे अभी दोबारा करना पड़ रहा है, ठीक है।
तो रिकॉर्डिंग हो रहा है। तो अभी देखो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये जो मार्केट आप देख रहे हो कहीं पे भी कहीं से जो भी मूवमेंट हो रहा है, अगर आप देखोगे इस पॉइंट से इस पॉइंट से मूवमेंट हो रहा है, कैसे एक ट्रेंडी मार्केट मूवमेंट हो रहा है। आप ड्रॉ टूल में जाओ, एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करो, ठीक है। काफ़ी सारा मतलब आप यहाँ पे आप लोग को हिंट्स मिल जाएगा आपको कहाँ पे एंट्री लेना है। आप दो पॉइंट को कम मतलब कॉमन करके एक थर्ड पॉइंट एंट्री फाइंड कर सकते हो, इजीली आप फाइंड कर सकते हो, ठीक है। अगर आप देखोगे ये जो लेवल था यहाँ पे, अगर आप देख रहे हो ये आपका एक रेजिस्टेंस लेवल था, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल था। मैंने क्या किया, अगर एक पॉइंट और ये पॉइंट दोनों को कंबाइन करके एक लेवल ड्रॉ कर दिया। अभी देखो थर्ड पॉइंट मिल गया हमें, फोर्थ, फोर्थ पॉइंट भी हमें मिल गया, यहाँ पे फिफ्थ पॉइंट भी मिल गया। देख रहे हो ना कैसे लेवल वर्क कर रहा है। देखो यहाँ से मार्केट गया, रिजेक्शन लेके नीचे आया, फिर मार्केट गया, देखो यहाँ से रिजेक्शन लेके फिर ये नीचे आया, फिर देखो ऊपर गया, वहाँ से रिजेक्शन लेके फिर ये नीचे आया। देखो यहाँ पे अगर आप इस लेवल पे डाउन लेते तो वन स्टेप मार्टिंगल पे आपका ये विन हो जाता, ठीक है। तो इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ, मतलब क्या है कि बाइनरी में प्लस माइनस वन एरर आ जाता है, इसलिए हम लोग वन स्टेप मार्टिंगल यूज करते हैं। और आप लोगों को पता ही है एक्यूरेसी क्या होता है, ठीक है। और बाकी देखो एक्यूरेसी देने का रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरा है और रिस्क मैनेजमेंट करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका होना चाहिए, ठीक है। मनी मैनेजमेंट अगर आपके पास नहीं रहेगा तो आप कभी भी प्रॉफिट नहीं कर सकते, ना मैं करवा सकता हूँ ना कोई करवा सकता है। अगर आपको हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी भी कोई दे देगा तब भी आप प्रॉफिट नहीं कर सकते हो। हर दिन मत सोचो कि आप आओगे दस डॉलर से कंपाउंडिंग करके सौ डॉलर बना के चले जाओगे, ये मत सोचो। आप ये सोचो कि दस डॉलर में आप दो डॉलर पर डे कमाओगे, बट कंसिस्टेंटली कमाओगे। जो लोग मनी मैनेजमेंट सीख गए हैं, 95% मेरे जो वीआईपी ग्रुप मेंबर हैं उनको पता है मनी मैनेजमेंट क्या होता है, कैसे करते हैं, ठीक है। दो चार परसेंट लोग जो हैं मतलब कंपाउंडर्स होते हैं, उनको तो गैम्बलर बोला जाता है, ठीक है, उनको ट्रेडर नहीं गैम्बलर बोला जाता है, ठीक है। देखो गैम्बलिंग और गैम्बलर और ट्रेडर के बीच में डिफरेंस क्या होता है कि गैम्बलर हमेशा सोचता है कि एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा पैसा अर्न करेगा, ठीक है। बट ट्रेडर क्या सोचता है कि वो मतलब कम प्रॉफिट करेगा but end of the day वो प्रॉफिट में रहेगा, ठीक है। ये सोच रख के अगर आप ट्रेड करोगे तब भी आप प्रॉफिट कर सकते हो, ठीक है। और मेरे कैपिटल पे आप मत ध्यान दो, ठीक है। आपको मैं सजेस्ट करता हूँ हंड्रेड डॉलर एटलीस्ट बैलेंस रखा करो। और जिनका भाई पोटेंशियल नहीं है अलग बात है, ठीक है। जिनके पास मतलब सपोज कैपेसिटी नहीं है कि हंड्रेड डॉलर अफोर्ड कर सकते हैं, देन उनके लिए अलग बात है, उनके लिए मैं बोल नहीं रहा हूँ, ठीक है। बट उनको मैं एक रिक्वेस्ट बोलना चाहूँगा, अगर आप टेन डॉलर से आप ट्रेड कर रहे हो तो आप एक डॉलर से बड़ी अमाउंट ट्रेड मत लो, कभी भी मत लो, ठीक है। और आप वन स्टेप मार्टिंगल फॉलो कर सकते हैं तो करो, नहीं तो मत करो, ठीक है। क्योंकि दस डॉलर अमाउंट पे martingale one step martingale use करना पॉसिबल नहीं हो सकता। इसलिए मैं रेफर करता हूँ at least fifty dollar, at least fifty dollar balance रखा करो, मनी, मनी मैनेजमेंट ऑटोमेटिकली हो जाएगा। अगर मनी मैनेजमेंट के ऊपर आप लोग को वीडियो चाहिए बोलो, मैं नेक्स्ट वीडियो आप लोग के लिए लेकर आऊँगा, ठीक है। और अगर आप मेरा वीडियो देखोगे मैं कैसे मनी मैनेजमेंट करता हूँ आप लोग को पता है, क्योंकि मेरा एक्यूरेसी है उतना तो मैं अपने हिसाब से मनी मैनेजमेंट करता हूँ। अगर आपका सिक्सटी परसेंट में एक्यूरेसी है तो उसके हिसाब से मनी मैनेजमेंट क्या करो, ठीक है। अगर आप पाँच परसेंट ट्रेड लेते हो, अगला ट्रेड पे दस परसेंट या बारह परसेंट लेते हो, तब भी मेरे हिसाब से अगर आप प्रॉपरली मनी मैनेजमेंट करके आप ट्रेड लेते हो डेफिनेटली आप भी कर सकते हो प्रॉफिट, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अगर इस टाइप का ट्रेंडी मार्केट आपको मिल रहा है कहीं पे, तो ऐसे लेवल ड्रॉ करके रख दो, जैसे वो पॉइंट पे आएगा आप वहाँ पे ट्रेड लिया करो, ठीक है। अगर आप बॉटम में भी अगर आप देखोगे ये आपका एक सपोर्ट लेवल हो गया, तो आप ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हो। देखो यहाँ पे एक सपोर्ट अगर आप लेते हो, ये सपोर्ट हो गया, आपको यहाँ पे एक सपोर्ट मिल गया था, यहाँ पे एक सपोर्ट मिला है, यहाँ पे रेजिस्टेंस जैसा वर्क किया, फिर यहाँ पे देखो सपोर्ट मिला, यहाँ पे रेजिस्टेंस वर्क किया, इतना मल्टीपल पॉइंट आपको मिल रहा है, ठीक है। वैसे अगर हम लोग करंट पोजीशन देखेंगे, करंट पोजीशन अगर हम लोग यहाँ पे एक लेवल ड्रॉ करेंगे, एक ट्रेंड लाइन में यहाँ पे ले लेता हूँ, सपोज ये आपका एक लेवल है, ठीक है। तो मैं क्या किया, ये जो तीन पॉइंट हैं, तीन लेवल है, मैं ये तीन लेवल को मिला के एक लेवल ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अगर आप देख रहे हो ये एक लेवल है, ये एक लेवल है, ये एक लेवल है, ठीक है। ये आपका रेजिस्टेंस लेवल है, ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, ये एक रेजिस्टेंस लेवल है। यहाँ पे सपोर्ट जैसा वर्क किया है, मतलब वो वन स्टेप मार्टिंगल से ये विन हो जाता। यहाँ पे भी आपको एक मतलब सपोर्ट वर्क किया, यहाँ पे रेजिस्टेंस जैसा वर्क किया, यहाँ पे भी देखो रेजिस्टेंस जैसा वर्क किया, कितना अच्छा वर्क कर रहा है, ठीक है। तो अगर आप फिर से आप यहाँ पे अगर आप ड्रॉ करोगे, <laughs> सॉरी, आप इसको देख लो, ये आपका सपोर्ट लेवल है, यहाँ पे भी सपोर्ट वर्क किया, ये भी सपोर्ट है, ये भी सपोर्ट है, ये भी सपोर्ट है, और यहाँ पे भी सपोर्ट जैसा वर्क कर रहा है। अगर ये कैंडल बाई चांस आपका रेड बन जाता है और थोड़ा सा यहाँ पे एक्चुअली बॉटम में थोड़ा सा स्पेस है, तो चांसेस है यहाँ पे और एक रेड कैंडल बनने का। अगर ये कैंडल रेड बन जाता है, आप हंड्रेड परसेंट यहाँ पे एक श्योर शॉट ट्रेड अपवर्ड के लिए एक मिनट के लिए ले सकते हो, ठीक है। बट इसका जो क्लोजिंग है ना, इस लेवल के बीच में ही क्लोज होना चाहिए, यहाँ पे ही क्लोज होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो ग्रीन हो ही जा रहा है, बट अगर ये कैंडल बाई चांस अगर आपका रेड बन जाता है तो अगला ट्रेड आप हंड्रेड परसेंट श्योर शॉट आप अप जा सकते हैं, क्योंकि ये आपका एक वेरी स्ट्रॉन्ग लेवल है। एक दो तीन चार पाँच छः सात सात पॉइंट पे ये वर्क किया है, ठीक है। तो प्रोबेबली अगर ये कैंडल इसका क्लोजिंग डिसाइड करेगा क्या होने वाला है। तो मैं यहाँ पे डाउन के लिए जाऊँगा, क्योंकि क्यों मैंने यहाँ पे डाउन के लिए प्लेस किया, अगर आप देखोगे, अगर ये लेवल पे अगर हम लोग देख रहे हैं, ये ये सपोर्ट लेवल है, ये एक सपोर्ट लेवल है, ये एक सपोर्ट लेवल है, ये एक सपोर्ट लेवल है, तो मल्टीपल यहाँ पे सपोर्ट लेवल है। और ये सपोर्ट को अगर हम लोग देखेंगे हल्का सा यहाँ पे गैप देखने को मिला और यहाँ पे एक डोजी लेवल है अगर आप देख रहे हो, ठीक है। और ये डोजी लेवल से ये रिजेक्शन लेके आके उसके नीचे क्लोज हुआ, सो that मैंने यहाँ पे डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए प्लेस किया। अगर ये मेरा लॉस हो जाएगा, नहीं होना चाहिए, अगर हो जाता है तो मैं यहाँ पे वन स्टेप मार्टिंगल फॉलो करूंगा, ठीक है, नहीं होना चाहिए, बट फिर भी मैंने ऑलरेडी अमाउंट डाल के रखा हुआ है, ठीक है। बाई चांस अगर ये कैंडल ग्रीन हो जाएगा तो मैं यहाँ पे डाउन के लिए लूंगा, ठीक है। तो देखो कंडीशन बहुत सारे फुलफिल करना चाहिए तभी जाके आपको लेना चाहिए। और एक चीज़ मत देखो कि यहाँ पे सपोर्ट है तो मैंने ले लिया, एक वो अगर उतना ही ईजी होता ट्रेडिंग, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस देखे तो हर कोई ट्रेड कर लेता है, इतना भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस आपको नहीं मिलेगा, ठीक है ना। और ये ये ट्रेड अपना जो है लॉजिक वाइज देखो हमने यहाँ पे ट्रेड प्लेस किए, मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया मैंने यहाँ पे क्यों प्लेस किया था, तो इसको मैं और थोड़ा सा डीपली आपको ये करके मैं आपको एनालिसिस करके बता दे रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्यों प्लेस किया था, देखो अगर आप मार्केट मूवमेंट अगर आप देख रहे हो, यहाँ से मार्केट कैसे मूवमेंट हुआ, ठीक है, तो ये आपका एक रेजिस्टेंस लेवल था। रेजिस्टेंस का मतलब आप लोग को समझ में आ रहा है ना, जिस पॉइंट से मार्केट रिवर्स ले रहा और मतलब अगर कहीं टॉप पोजीशन से रिजेक्शन लेके नीचे आ रहा है तो वो रेजिस्टेंस जैसा वर्क कर रहा है, अगर बॉटम कहीं से मतलब डाउनफॉल हो रहा है वहां से बाउंस बेस करके अप जा रहा है तो वो एक सपोर्ट लेवल जैसा एक्ट करता है। तो आपका एक ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, ठीक है। तो ये रेजिस्टेंस पॉइंट जब देखो मार्केट ऊपर से नीचे आया उस पॉइंट पे देखो सपोर्ट जैसा वर्क किया है, ठीक है। यहाँ पे भी जैसे सपोर्ट जैसा वर्क किया हुआ, ये पॉइंट भी देखो रेजिस्टेंस जैसा वर्क किया, मतलब ग्रीन के बाद देखो रेड हुआ, ग्रीन के बाद रेड हुआ, ठीक है। तो ये भी एक रेजिस्टेंस लेवल जैसा वर्क किया और यहाँ पे भी देखो एक रेजिस्टेंस जैसा वर्क किया था। तो ये आपका एक very strong S N R level है, V S S N R level है, ठीक है। अगर बॉटम में हम लोग देखेंगे ये एक सपोर्ट लेवल था, यहाँ पे भी सपोर्ट लेवल था, ये सपोर्ट लेवल था, ये सपोर्ट था, ठीक है, यहाँ पे सपोर्ट जैसा वर्क किया था और यहाँ पे भी देखो एक सपोर्ट जैसा वर्क किया, ठीक है। बट मैंने यहाँ पे डाउन के लिए क्यों प्लेस किया, अगर आप देखोगे मैं आपको पहले ही एक्सप्लेन कर दिया था कि बॉटम साइड में हल्का सा स्पेस है यहाँ पे ये सपोर्ट लेवल को टच करने के लिए, तो उसको फुलफिल करने के लिए मार्केट नीचे आएगा। किस लेवल से आएगा, यहाँ पे एक डोजी लेवल था, एक डोजी था, और हमेशा डोजी का जो लेवल रहता वो एक स्ट्रॉन्ग मतलब एस एन आर लेवल जैसा वर्क करता है, आइदर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जैसा वर्क करता है। अगर इसका प्रीवियस कैंडल, ये जो आप ग्रीन कैंडल देख रहे हो, ये ग्रीन कैंडल अगर ये डोजी के ऊपर जाके क्लोज होता, अगला कैंडल में ऑफ के लिए जाता, वो 100% ऑफ के लिए वो मार्केट मूवमेंट होता। अभी अगर आप देखोगे ये सपोर्ट लेवल को अगर ये ग्रीन रेड कैंडल ने ब्रेक कर चुका है तो ये एक अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिलेगा until up to this level I think, ठीक है। अब देखना ये, ये लेवल तक आई थिंक आ सकता है अगर इसको ब्रेक कर चुका है, ठीक है। नहीं किया, आपने देखा ये जो स्पेस था मार्केट आया नीचे उस स्पेस को फुलफिल करने के लिए, ये देखो यहाँ पे ये फुलफिल किया और फिर देखो ये मार्केट ऑफ जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे ही एक्चुअली मूवमेंट होता है। अगर आप कहीं पे भी आप देख रहे हो, ये देखो यहाँ पे फिर ये रिजेक्शन लेने के लिए कोशिश कर रहा है, अगर यहाँ पे ये रिजेक्शन लेता है तो फिर मार्केट डाउन जाएगा। अगर ये <clears throat> देखते हैं इसका क्लोजिंग क्या होता है उसके हिसाब से हम लोग डिसाइड करेंगे। तो मैं यहाँ पे फिर से हंड्रेड डॉलर का रिस्क लेने वाला हूँ, ठीक है। आप मेरे कैपिटल से आप इन्फ्लुएंस मत हो जाओ कि मेरा, मैंने इतना किया वो क्या, मैं कितना प्रॉफिट किया, आपका कोई मतलब नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर देखो यहाँ पे कैसे ये रेजिस्टेंस जैसा वर्क कर रहा है। देखो ये आपका एक रेजिस्टेंस लेवल है, ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, और यहाँ पे भी देखो ये रिजेक्शन लिया हुआ, ये कैंडल रिजेक्शन लेके आके उस लेवल के नीचे क्लोज हुआ, सो दैट मार्केट को नीचे आना चाहिए, ठीक है। और ये देखो मूवमेंट भी नीचे आ रहा है, ठीक है। वही मेरा एंट्री थोड़ा गलत हुआ, बट उसके हिसाब से देखो अगर आप प्लेसिंग भी परफेक्ट कर रहे हो तो आप ट्राई करना, जब एक मिनट का ट्रेड ले रहे हो तो एक दो सेकंड जब टाइम रिमेनिंग रहता है ना तभी आप प्लेस कर दिया करो, ठीक है। उससे क्या होगा कि आपका जो भी मतलब ट्रेड जो है मतलब परफेक्टली एंट्री ले पाएगा। मैंने यहाँ पे वीडियो जब रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो इधर बोलते बोलते टाइम थोड़ा बहुत इधर उधर हो जा रहा है, ठीक है। तो वो चीज़ आप अवॉइड करो। आप परफेक्टली जैसे ही यहाँ पे देख रहे हो छः सेकंड, सात सेकंड, पाँच सेकंड, आपको पाँच सेकंड पहले ही आपको प्री डिटरमाइंड करके रखना होगा कि अगला ट्रेड आप क्या लेने वाले हो, ठीक है। देखो ये ट्रेड मेरा लॉस हो गया क्योंकि मैंने दो सेकंड लेट प्लेस किया था। मैं आप लोगों को बोला था कि मेरा एंट्री गलत हुआ, बट प्रेडिक्शन के हिसाब से देखो कैंडल रेड बना था, ठीक है। मैं अगर यहाँ पे दो सेकंड लेट अगर यहाँ पे प्लेस कर, मतलब पहले ही प्लेस कर देता तो ये कैंडल मेरा रेड था, तो ऑटोमेटिकली ये ट्रेड भी मेरा विन हो जाता। देखो ये जो है मार्केट देखो कम्प्लीटली यहाँ पे था, जो कैंडल रेड भी हुआ बट अगला कैंडल का जो है दो सेकंड मार्केट ऊपर चला गया। इसमें आप कुछ नहीं कर सकते ना मैं कुछ कर सकता हूँ, ये मार्केट का वोलेटिलिटी है, ठीक है। मार्केट मूवमेंट मतलब के हिसाब से ये हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे और एक मेरा शियर शॉर्ट पैटर्न देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे और एक ट्रेड लेने वाला हूँ। शियर शॉर्ट पैटर्न के बारे में अगर आप लोग को जानना है तो फिर वो चीज़ भी मैं बताऊंगा, बट अभी नहीं, थोड़ा सा बेसिक आप लोग का क्लियर हो जाने दो, फिर मैं शियर शॉर्ट पैटर्न पे जाऊंगा, ठीक है।
तो मैं यहाँ पे एक डाउन के लिए प्लेस किया, यहाँ पे मेरा एंट्री परफेक्ट हुआ है। आपने अगर आप देखा मेरा यहाँ पे दो सेकंड टाइम रिमेनिंग था, मैंने यहाँ पे प्लेस कर दिया, ठीक है। यहाँ पे श्योर शॉट पैटर्न बन रहा था, बट ये जो कैंडल है ना, इसका क्लोजिंग जो है शेडो देखो, मतलब कम्प्लीटली एंडिंग है। यहाँ पे आई थिंक कोई भी शेडो है नहीं, यहाँ पे एक शेडो फॉर्मेशन होना चाहिए था। जब ये रिजेक्शन ले रहा था तब मैंने बोला था श्योर शॉट पैटर्न था, बट मैंने यहाँ पे क्यों डाउन के लिए प्लेस किया, तो अगर आप देखोगे ये एक रेजिस्टेंस लेवल था, ठीक है, मतलब यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस जैसा वर्क किया था, थोड़ा बहुत प्लस माइनस एरर होता है, यहाँ पे भी था, यहाँ पे भी था, एक रेजिस्टेंस जैसा था, ठीक है। बट अगर ये मेरा लॉस हो जाएगा तो फिर मैं मनी मैनेजमेंट करूंगा, यहाँ पे ढाई गुना मैं अमाउंट लेने वाला हूँ, बट यही कैंडल को नीचे आना चाहिए, ठीक है। बट अगर नहीं आता तो यहाँ पे अगर आप देख रहे हो ये एक रेजिस्टेंस लेवल है ही, ठीक है, कई बार मल्टीपल टाइम्स अब रिजेक्शन हुआ है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए प्लेस करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे दो ट्रेड प्लेस कर दिया डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए। देखो इम्पोर्टेंट है जितना भी आप एक्यूरेसी रखो, कोई भी आपको मतलब, मतलब हर एक कैंडल पे हंड्रेड परसेंट नहीं करवा सकता। अगर आप लोग को मतलब श्योर शॉट सिग्नल चाहिए तो आपको पेशेंस जरूरत होगा, आधा घंटा एक घंटा तक आपको वेट करके रखना होगा कि ये लेवल आएगा तभी मैं ट्रेड लूंगा। बट अगर हर एक कैंडल पर आप ट्रेड लेना जाओगे तो आपको उतना एक्यूरेसी आपको कोई नहीं दे सकता। यहाँ पे देखो मेरा यहाँ पे दो ट्रेड लॉस हुआ था हंड्रेड हंड्रेड डॉलर का, इसीलिए मैंने यहाँ पे अगर आप देख रहे हो यहाँ पे दो ट्रेड मैंने यहाँ पे प्लेस किया डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए two fifty two fifty dollar का, ठीक है। तो वैसे ही अगर आप कहीं पे भी किसी भी मतलब कहीं पे भी आप एनालिसिस कर रहे हो, कैसे भी आप ले रहे हो, मनी मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट है। मैं पहले से मेरा हर एक वीडियो पे मैं ये चीज़ बोलता हूँ, जब तक आप रिस्क मैनेजमेंट नहीं सीख पाओगे तब तक आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर नहीं बन सकते हो। उसके साथ आपको क्या चीज़ आपको रखना होगा, <coughs> ठीक है, मनी मैनेजमेंट के साथ आपको माइंड कंट्रोल बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जब तक आप अपने माइंड को ठीक से एक प्रॉपर माइंडसेट के साथ आप ट्रेड नहीं करते हो तब तक मतलब आप कुछ नहीं कर सकते। अभी देखो मार्केट क्या हुआ, नीचे आ रहा है, ठीक है। आने के बाद आप देखना ये जो है previous support level, sorry resistance level, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, अभी इसके लिए एज ए सपोर्ट जैसा कर, एक्ट करेगा देखना, ठीक है। आई थिंक यही कैंडल ग्रीन हो जाएगा। अगर ये कैंडल रेड होता तो अगला ट्रेड हम लोग अपवर्ड के लिए जा सकते हैं। अब देखो मेरे पास इतना बैलेंस है, फिर भी मैं यहाँ पे हंड्रेड डॉलर का ट्रेड ले रहा हूँ। मैं नहीं चाहता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम कोई भी मैं गलत करूँ, क्योंकि देखो मतलब जब मैं पर्सनली ट्रेड करता हूँ मैं पेशेंस के साथ ट्रेड करता हूँ, मतलब वेट करके ट्रेड लेता हूँ, ठीक है। अगर आप देखोगे ये, ये जो ट्रेड कैंडल है मेरे हिसाब से और थोड़ा नीचे आना चाहिए, देखो ये ट्रेड भी गलत एंट्री हुआ, ठीक है। वही चीज़ है, मतलब क्या है कि जब मैं यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो आप लोग को बोलने के टाइम बहुत कुछ चीज़ें देखना पड़ रहा है, तो इस चक्कर में मेरा दो चार सेकंड इधर उधर हो जा रहा है, ठीक है। फिर भी आप देख रहे हो एनालिसिस के हिसाब से मार्केट कैसे मूवमेंट हो रहा है, ठीक है। ये आपका लेवल था, ये रेजिस्टेंस था, ये रेजिस्टेंस था, यहाँ पे सपोर्ट जैसा वर्क किया था, ये रेजिस्टेंस था, यहाँ पे रेजिस्टेंस था, ये अभी जैसा सपोर्ट जैसा वर्क किया। Previous resistance level acts become as a support level. अभी जो करंट पोजीशन है उसके लिए, उसके लिए अभी क्या कर रहा है, ये कि सपोर्ट जैसा वर्क किया है, ठीक है। यहीं पे मैं आप लोग को करीब दस से पंद्रह एंट्री में दे चुका हूँ, आप लोगों को बता भी चुका हूँ कि यहाँ पे आपको क्यों ट्रेड लेना क्यों नहीं लेना, ठीक है। अगर आप मतलब कुछ भी करो, ठीक है, जब तक आप मनी मैनेजमेंट परफेक्ट नहीं कर पाओगे तब तक आप नहीं कर सकते हो, कभी भी प्रॉफिट नहीं कर सकते। मैं बार बार यही चीज बोल रहा हूँ, रिपीट भी कर रहा हूँ, बट उसमें से भी कुछ बंदे हैं क्या बोलते हैं ना, मतलब क्या है कि आते हैं सौ डॉलर से कंपाउंडिंग करने के लिए दो हज़ार तीन हज़ार बना भी लेते हैं, उसके बाद एक ऐसा सिचुएशन आता है जितना प्रॉफिट किए रहते हैं सब गायब हो जाता है, ठीक है। इसलिए मैं बोलता हूँ जो भी हो एक आप एक्सेल फाइल मेंटेन करो। अगर आप लोग को एक्सेल सीट चाहिए मनी मैनेजमेंट का, बोल दो आपका कैपिटल कितना है, मतलब आप कमेंट करो कि कितना डॉलर पे मैं मतलब रिस्क मैनेजमेंट का जो है एक्सेल फाइल में प्रोवाइड करूँगा, क्योंकि मेजोरिटी जो रहेगा उसी पे मैं बनाऊंगा। अगर किसी का मतलब सपोज आप लोग चाहते हो कि फिफ्टी डॉलर का बनाऊं कि हंड्रेड डॉलर का बनाऊं या फिर टेन डॉलर का बनाऊं, ठीक है, कमेंट करना। डेफिनेटली जो मैं मतलब दिल से आप लोग के लिए वीडियो बना रहा हूँ, जो चीज़ मैं आप लोग को एक्सप्लेन कर रहा हूँ आप लोग को कोई भी इतना एक्यूरेटली डिटेल में नहीं बताएगा, ठीक है। वो चीज़ मैं आप लोग को यहाँ पे यूट्यूब में फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ। मैं अपना टाइम मतलब वेस्ट करके अपना टाइम मतलब अपना टाइम निकाल के मैं आप लोग के लिए वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि ये वीडियो बनाने के बाद इसको फिर मतलब अपलोड करना, हर किसी का कमेंट को रिप्लाई करना, सब कुछ आप, मतलब आपको आपको कमेंट का रिप्लाई करूँ ना करूँ, हर किसी का कमेंट को मैं पढ़ता हूँ, ठीक है। और बहुत ही प्राउड फील होता है जो चीज़ है मैं सिखाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ, वो चीज़ आप लोग को सीखने मतलब सीखने को मिल रहा है, आप लोग सीख रहे हो। जब आप टेलीग्राम पे भी मुझे मैसेज करते हो भाई आपके वीडियो देख के मैंने इतना अर्न किया वो किया, तो उससे भी मुझे बहुत मोटिवेशन फील होता है कि चलो जो चीज़ मैं कर रहा हूँ दिल से कर रहा हूँ उसमें लोगों को बेनिफिट हो रहा, ठीक है। सिग्नल से तो आप प्रॉफिट कर ही रहे हो, ठीक है। उसके साथ अगर आप खुद से भी ये मेरा मोटिव है आप लोग को as a self dependent trader बनाना, ठीक है। ये अगर मेरा सक्सेसफुल हो जाएगा, देखो मैं पर्सनली अर्न कर ही रहा हूँ, कल भी मैंने ऑलमोस्ट आप देखे ही थे ट्वेंटी थाउजेंड समथिंग मैंने बनाया था, आज भी आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। और पे आउट भी मिल रहा है, ऐसा नहीं कि नहीं मिल रहा, मुझे पर्सनली मिला है। मैं आप लोग को लॉगिन करके भी मेरा मतलब एस बी आई का नेट बैंकिंग लॉगिन करके मैंने आप लोग को दिखाया है, ठीक है। क्योंकि आप ये मत सोचो कि दस पाँच डॉलर के लिए आपके साथ कुछ भी गलत होने वाला है, ठीक है। Quotex अब देखना, मैं आपको ये लिख के दे रहा हूँ, बोल रहा हूँ, ठीक है। अगर आप लोग का सपोर्ट रहेगा डेफिनेटली आप देखना, आप लोग जैसे यूज कर रहे हो और थोड़ा सा अगर इसका मतलब यूजर्स मतलब इंक्रीज हो जाएंगे, नंबर वन पे बहुत जल्दी आने वाला है, ठीक है। क्योंकि मैंने जितना डीपली इनके साथ बातचीत किया हुआ है और इनका इंटेंस क्या है, कैसे काम करना है, चीज़ मुझे भी पता है, ठीक है। तो ये मत सोचो कि जिसका भी सात से नौ तारीख के अंदर पे आउट होल्ड है वो भी रिलीज मैं करवा दूंगा, मैंने बात भी किया हुआ है, ठीक है, उसका टेंशन ना लो, आराम से मतलब। और नेट बैंकिंग पे विड्रॉल डाला करो, यूपीआई में थोड़ा सा इशू था बट वो रिजॉल्व हो चुका है, ठीक है। जो लोग रिसेंटली विड्रॉल डाले होंगे उनका आ गया होगा सात तारीख से नौ तारीख के बीच में करीब, मतलब कुछ लोगों का टेन परसेंट लोगों का अभी विड्रॉल मतलब पेंडिंग है, वो चीज़ आ जाएगा, मैंने बात भी किया हुआ, ठीक है। तो उसका टेंशन ना लो, अगर कोई नेट बैंकिंग यूज़ करे तो विड्रॉल नेट बैंकिंग पे क्या करो तो आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा पे आउट, ठीक है। बस वही है। और जो चीज़ मैंने आप लोग को आज यहाँ पे सिखाने के लिए कोशिश किया था, कुछ एडवांस मैंने नहीं सिखाया, बट जिस चीज़ हम लोग पहले सीखे हैं उसी चीज़ को मैं रिमाइंड कर पाया हूँ, क्योंकि कुछ बिगनर्स हैं जो पहला जो वीडियो है उनको ठीक से समझ में नहीं आ रहा था, इसीलिए मैंने फिर से trend support, trend resistance, support and resistance base पे कुछ ट्रेड लेके मैंने आप लोग को दिखाया। उसके साथ मैंने अपना विड्रॉल हिस्ट्री भी दिखाया, प्लस मैं आप लोग को रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बताया, ठीक है। और मेरे बैलेंस देखिए आप इन्फ्लुएंस मत होना, क्योंकि मैं अपने कैपिटल अपने हिसाब से ग्रो करता हूँ, ठीक है। अपने वीआईपी ग्रुप में मैंने देखा था, आपने देखा ही था मेरा बैलेंस ऑलमोस्ट twenty three thousand something था, उसको मैंने आज ही ग्रो करके इतना अमाउंट तो किया है, ठीक है। तो मैटर नहीं करता मैं कितना अमाउंट से ट्रेड कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ, आप अपना कैपिटल के हिसाब से आप प्लानिंग करो, अपने हिसाब से आप ट्रेड लिया करो, ठीक है। बस वही है। और जर्नी वीडियो बहुत जल्दी आएगा, मेरा जो ट्रेडिंग जर्नी है उसका वीडियो भी आ जाएगा। मैं थोड़ा सा काम पे बिजी था जिसके वजह से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था, बट आज से रेगुलरली वीडियो आप लोगों को मिलने वाला है, ठीक है। और मिलते हैं कल के और एक इंटरेस्टिंग वीडियो पे। कल कोशिश करते हैं मनी मैनेजमेंट के ऊपर वीडियो प्रोवाइड करने के लिए, रेगुलर वीडियो आएगा इससे, ठीक है। तो चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर देना और एक लाइक एंड कमेंट कर देना, उसी से मुझे मोटिवेशन मिलता है आप लोग को ऐसे मतलब नॉलेजेबल कंटेंट प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। और मेरा जो मोटिव है आप लोग को सेल्फ डिपेंडेंट ट्रेडर बनाना, एक ना एक दिन डेफिनेटली मैं करूंगा। दो महीना अगर आप कंसिस्टेंटली मेरे वीडियो को फॉलो करते हो डेफिनेटली आप भी एक एडवांस लेवल का एक सक्सेसफुल ट्रेडर बन जाओगे, ठीक है। मिलते हैं कल के और एक इंटरेस्टिंग वीडियो पे। Bye bye.